Hello everyone, welcome to my channel. और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि जिसके कर्ली हेयर है वो अपने naturally कैसे स्ट्रेट करें बिना straightener के, क्योंकि मैंने अपने स्ट्रे बिना straightener के बाल स्ट्रेट कर लिए, काफ़ी हद तक स्ट्रेट हो गए हैं। अगर आपके कर्ली हेयर हैं, चाहे वो ऐसे स्टाइल के हों या बहुत ही कॉयल टाइप में एकदम घने में ऐसे ऐसे करके बहुत एकदम कर्ल हो, तो जो भी होंगे वो धीरे धीरे बहुत जल्दी आपको रिज़ल्ट दे देंगे। एस टाइप वाले जो कर्ल होते हैं वो तो बहुत ही जल्दी स्ट्रेट हो जाते हैं। जैसे मेरे दो टाइप के हेयर हैं, एक एस टाइप के और बहुत ज़्यादा कर्ल। तो जो एस स्टाइल के थे वो तो तुरंत हो गए स्ट्रेट, लेकिन जो बाकी थोड़े घने और बहुत ही एकदम कर्ल थे वो थोड़ा सा टाइम ले रहे हैं। लेकिन फिर भी अगर आपके इस टाइप के हेयर है तो बहुत जल्दी naturally आप अपने घर पे स्ट्रेट कर सकते हैं। जैसे कि इस समय आपको मेरे बाल दिख रहे होंगे, जैसे कि बहुत लोगों को पता है कि मेरे इतने straight hair नहीं हैं, तो ये हो गए naturally. ये naturally स्ट्रेट है, ऐसे ही रहेंगे। बहुत ज़्यादा वैसे जो naturally जिन लड़कियों के होते हैं स्ट्रेट उनसे कंपेयर मत करिएगा। मेरे काफ़ी हद तक स्ट्रेट हो गए और जैसे अभी रिज़ल्ट है बहुत ठीक है। जैसे कि आगे के भी बाल आप देख रहे होंगे, कुछ जो कर्ल थे वो अभी भी थोड़े हल्के फुल्के दिख रहे होंगे कि कर्ल हैं, और जैसा कि वॉल्यूम मेरे बालों में खूब है और काफ़ी हद तक स्ट्रेट भी हो गए हैं ये इस तरह। तो ये straightener यूज़ के बिना है कि कोई straightener नहीं यूज़ किया है। इसको करने के क्या-क्या टिप्स और ट्रिक्स और हैक्स हैं, आइए स्टार्ट करते हैं। तो पहला है, जब जिस दिन आप अपने हेयर्स धोइए तो जब 70% तक वो सूख जाते हैं तब आपको अपने बालों को इतनी वाइट कॉम से आपको अपने बालों को डिटेंगल करना है। बहुत तेज़ तेज़ नहीं, हल्के हाथों से। ज़्यादातर डिटेंगल हम लोग स्टार्ट करते हैं तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं, ऐसे नहीं करने चाहिए। हम लोगों को अपने डिटेंगल ज़्यादातर जो उलझने होती हैं वो बालों में यहाँ से होती हैं। पहले आप यहाँ उनको सॉल्व करिए, फिर आप जब करेंगे तो बहुत ईजिली तरीके से हो जाते हैं। फिर उसके बाद आपके पास हेयर बड होते हैं, या तो आप दो सेक्शन में अपने बाल कर लीजिए या पूरे बालों को लीजिए और बहुत ही हल्के से आपको ऐसे ऐसे सेक्शन में, एक यहाँ दो तीन ऐसे कुछ कुछ दूरी पे ऐसे स्ट्रेट पकड़ के फिर आपको करने हैं। और ये बहुत ही अच्छा हैक है, इसी को कर कर के मैंने अपने बालों को काफ़ी हद तक स्ट्रेट कर लिए हैं। और मेरे इतने कर्ल नहीं हैं, पर जितना भी रिज़ल्ट है मुझे ठीक लगा। तो पहला तो एक ये है जो आपको करना है। दूसरा है कि आप कभी भी अपने बालों को बहुत टाइट, चाहे वो बन हो या चोटी हो, बहुत ज़्यादा टाइट मत करिए कुछ दिनों तक, जब तक कि आपके अच्छे आपको जैसा रिज़ल्ट चाहिए वो ना मिले। जब आप बहुत टाइट करते हो तो फिर से वही कर्ल हो जाते हैं, तो हमें कर्ल नहीं करने अपने वापस बाल, तो लूज़ करिए। और अगर आपको कहीं नहीं जाना तो वैसे ही अपने बालों को कुछ कुछ दूरी पे रबर बैंड से बैंड बनाइए और उसके बाद अपने चोटी को ऐसे ही छोड़ दीजिए, ड्राई होने तक बहुत आराम से एकदम स्ट्रेट हो जाते हैं। रैप भी कर सकते हैं आप ऐसे करके और ऐसे करके पिनअप कर लिया, रैप कर लिया, कई तरीके हैं। तो ये दो तरीके तो बहुत ही मस्ट हैं। हेयर पैक थर्ड है आपका हेयर पैक। आप हेयर पैक ज़रूर लगाइए, कोई भी हेयर पैक लगाइए, चाहे वो बनाना का हो या कोई भी एग पैक हो। तो आपको ऐसे पहले तो आपने स्कैल्प पे लगाया, फिर आपने बालों को अपना पकड़ पकड़ के लगाया और फिर एक लूज सा बन बनाया और पॉलीथीन लगा ली। वो भी बहुत अच्छा है आपके बालों को स्ट्रेट करने के लिए naturally. और थर्ड है आपका, फोर्थ है आपका रॉ मिल्क। अगर आपके पास कच्चा दूध है, आप अपने स्कैल्प में बालों में एक घंटे के लिए लगा के उसे छोड़ देंगी तो वो भी बहुत अच्छा है। उससे एक तो बहुत स्मूथ बाल और शाइनी हेयर हो जाते हैं, बाल आपके टूट भी रहे होंगे तो वो भी ठीक हो जाएंगे और प्लस आपके बालों को वो धीरे धीरे स्ट्रेट कर देगा। और फिफ्थ है, अपने बालों में सीरम या एलोवेरा जेल ज़रूर लगाइए, क्योंकि उससे हमारे जो कर्ल बाल होते हैं वो बहुत ही फ्रिजीनेस होते हैं। तो उसके लिए हमें जो है अपने बालों को जो है शाइनी और फ्रिजीनेस से दूर रखना है तो एलोवेरा जेल और सीरम ज़रूर लगाना है। हर पंद्रह दिन में आप ए सी वी प्लस वाटर इससे रिंस ज़रूर करिए। जो आपका लास्ट वाटर होता है शैम्पू कंडीशनर करने के बाद जब लास्ट आप रिंस करो तो उस वाटर से करने से अगर आपने कोई हेयर प्रोडक्ट यूज़ किया हुआ है या कोई भी चीज़ आपने यूज़ किया, वो इट्स अ क्लैरिफाइंग कि वो जो भी बालों में बिल्डअप है, चाहे वो पोल्यूशन से हुआ हो या हेयर प्रोडक्ट से यूज़ किया हुआ हो, वो सारी चीज़ों को साफ़ करे। हार्ड वाटर अगर आपके यहाँ आता है तो उसको भी वो साफ़ कर देता है, शाइन बनाता है, पीएच बैलेंस अच्छा रखता है, डैंड्रफ नहीं होंगे, इचिनेस, डेड स्किन सेल्स जो भी होते हैं वो आपके स्कैल्प में नहीं होंगे। बहुत अच्छा होता है ए सी वी प्लस वाटर वाला रिंस, इसको ज़रूर यूज़ करिए। तो ये जो सिक्स हैक्स मैंने बताए हैं आप इसको ज़रूर यूज़ करें, क्योंकि मैंने एक महीने में अपने काफ़ी बाल कर लिए हैं। बीच बीच में गैप हो जाता है, आप गैप मत करिए, वीक में दो दो बार ज़रूर करिए। इससे आपकी बालों की लेंथ भी, क्योंकि जब कर्ल बाल होते हैं तो वो इतने सिमट के ऊपर हो जाते हैं कि लेंथ पता नहीं चलती। तो आप देख रहे हैं कि मेरे लेंथ अब अच्छी खासी पता चल रही है कि कहाँ तक मेरे बाल आ गए हैं। तो जब स्ट्रेट होते हैं बाल तो उनकी लेंथ भी एक्चुअल में हमें पता चलती है कैसी है। तो आप ये हैक ज़रूर यूज़ करिए, क्योंकि ये मैंने खुद यूज़ करके, जो लोग मुझे जानते हैं उनको पता है कि इतने स्ट्रेट बाल मेरे नहीं हैं, कर्ल बाल हैं, तो उनको ज़रूर ये फील हो रहा होगा कि मेरे हो गए हैं, तो आप लोगों के भी ज़रूर हो जाएंगे। तो मैं मिलूँगी अब आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।